नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for U P S C P C S में स्वागत है। मैप के थ्रू हम लोग bpsc के लिए रिवीजन करेंगे आज से। इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे बिहार के वन्यजीव अभयारण्य, इससे जुड़े हुए MCQ करेंगे। उसके बाद और मैं क्या करवाऊंगा आपको, एक बिहार का राजनीतिक परिचय देखेंगे। दो हज़ार ग्यारह का जो जनगणना है उसको भी बिहार विशेष में हम लोग कवर करेंगे मैप से, ताकि याद रहे अच्छे से। और सबसे पहले बिहार का भौगोलिक परिचय करेंगे और सबसे अंत में हम लोग क्या करेंगे, वन्यजीव संबंधी जो कुछ MCQ हैं उसको लगा लेंगे, जिससे पूरा क्योर हो जाए कि इस जो इस टॉपिक से जुड़ा हुआ अगर कोई भी सवाल आएगा तो गलत ना हो। ओके, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं बिहार का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार देखते हैं, फिर उसका उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम लंबाई चौड़ाई देखते हैं। उत्तर से दक्षिण तक इसकी जो चौड़ाई है वो है तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर और इसकी लंबाई जो क्रमशः पड़ती है पश्चिम से पूरब वो पड़ती है चार सौ तिरासी किलोमीटर। तीन चार पाँच उत्तर से दक्षिण और चार सौ तिरासी पूरब से पश्चिम में पड़ता है। ओके, अब आते हैं अक्षांशीय विस्तार पर। अक्षांशीय विस्तार यहाँ से यहाँ तक है इसका। ओके, तो ये कहाँ से शुरू होता है, तो ये शुरू होता है आपका चौबीस डिग्री बीस मिनट दस उत्तरी अक्षांश से लेकर सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह उत्तरी अक्षांश तक बिहार है। कितना, चौबीस बीस दस से सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह तक इसका उत्तरी अक्षांश में विस्तार है। अब आते हैं हम लोग इसका देशांतरीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। आपको पता है साढ़े बिरासी डिग्री कहाँ से शुरू होता है, तो इलाहाबाद के नैनी के समीप से है, जहाँ से हमारा समय का हमारा टाइम जोन जो है भारत का वो साढ़े बिरासी डिग्री से गुजरती है। तो अब हम लोग देखते हैं कि बिहार का देशांतरीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। तो तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास से लेकर कहाँ तक है, यहाँ तिरासी लिखा हुआ ये गलत है, ये है आपका सतासी अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट चालीस तक। कहाँ से कहाँ तक, तिरासी उन्नीस पचास से लेकर अट्ठासी सत्रह चालीस तक देशांतरीय विस्तार है हमारे राज्य का। नाम है पता ही है आपको, कब हुआ था इसका स्थापना, बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को बंगाल से बिहार और उड़ीसा को अलग किया गया और एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस में उड़ीसा राज्य भी अलग होकर एक नया राज्य बन गया। पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को झारखंड राज्य अलग हुआ और वर्तमान बिहार जो है ये अभी के स्वरूप में आया था। बाईस मार्च को बिहार का स्थापना दिवस मनाया जाता है। और आपको पता ही है, कई एक बार ये भी पूछा है bpsc में कि बिहार का आकार किस कैसा है, तो आकार में ये चौकोर है, आयताकार आकार है। ओके, अब चलते हैं हम लोग बिहार विशेष से पहले बिहार के राजनीतिक परिचय देख लेते हैं थोड़ा सा। जनसंख्या कितनी ज़्यादा है हमारी, तो जनसंख्या है हमारी दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन। देश की आठ दशमलव छः जीरो परसेंट जनसंख्या निवास करती है अपने यहाँ और देश में स्थान तीसरा है हमारे जनसंख्या के मामले में। लिंगानुपात नौ सौ अठारह है, शिशु लिंगानुपात नौ सौ पैंतीस है। दस के वृद्धि दर पच्चीस दशमलव चार परसेंट की दर से हमारी दस की वृद्धि दर है जन जनसंख्या बढ़ने का। जनघनत्व है ग्यारह सौ छः, जो पूरे देश में सर्वाधिक है। ये चीज़ ध्यान में रखना, देश में जनघनत्व पहला स्थान है अपना।
अब चलते हैं यहाँ पर कुछ पॉलिटिकल चीज़ें देख लेते हैं। नौ प्रमंडल हैं बिहार में, कमिश्नरी जिसको, इसको ज़रूर ध्यान रखना। नौ प्रमंडल को हम लोग मैप से पढ़ा दूंगा मैं अगले लेक्चर में। नदी वगैरह भी हम लोग पढ़ेंगे अगले लेक्चर में इसी मैप से ही। जिले अड़तीस है। नया सबसे नया जिला कौन सा है? अरवल जिला है अपने बिहार में सबसे नया जिला। आपको ये बताना है कि अरवल जिला कब जिला बना है और कहाँ से काट कर बनाया गया है। जहानाबाद से काट कर बनाया गया है और कब बनाया गया है। अनुमंडल एक सौ एक है अपने बिहार में। प्रखंड पाँच सौ चौंतीस हैं बिहार में। प्रखंड कितने हैं? पाँच सौ चौंतीस है। ग्राम पंचायत आठ हज़ार तीन सौ सतासी है। और सबसे छोटी जो शासन की इकाई है वो है वार्ड। वार्ड सदस्य का नाम सुना होगा आपने। लोकसभा की दस सीटें हैं, राज्यसभा की सोलह सीटें हैं, विधान परिषद की दो सौ तैंतालीस सीटें हैं, दो सौ तैंतालीस, विधान परिषद पचहत्तर सीटें हैं। विधानसभा के दो सौ तैंतालीस, विधान परिषद पचहत्तर सीटें। साक्षरता दर कितना है बिहार का? तो इकसठ दशमलव आठ परसेंट साक्षरता दर है, जिसमें क्या है इक्यावन परसेंट महिलाओं की साक्षरता है लगभग में और इकहत्तर परसेंट पुरुषों की साक्षरता है। इकहत्तर दशमलव दो परसेंट पुरुष साक्षरता और इक्यावन दशमलव पाँच परसेंट महिला साक्षरता है अपने बिहार में। अब आ जाते हैं मैप पर, देखते हैं क्या सब है। राजकीय फूल गेंदा है अपना, राजकीय पशु बैल है, राजकीय वृक्ष पीपल है, राजकीय मछली मांगुर है, राजकीय पक्षी कौन सा है? गुरैया है, और राजकीय चिन्ह बोधि वृक्ष है। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं आई होगी यहाँ तक। अब चलते हैं, देखते हैं कौन सा जिला किस चीज़ में टॉप है, किस चीज़ में न्यूनतम में है। तो पश्चिमी चंपारण शुरू करते हैं और ऐसे चलेंगे हम लोग वापस यहाँ तक आएंगे, शिवहर तक वापस होके। सबसे पहले पश्चिमी चंपारण के बारे में, सबसे बड़ा जिला है ये क्षेत्रफल के हिसाब से, पाँच हज़ार दो सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति छः दशमलव चार परसेंट यहाँ पर निवास करती है। इस चीज़ का ध्यान रखना, परसेंटेज में छः दशमलव चार परसेंट के लगभग छः दशमलव तीन पाँच है। पश्चिमी चंपारण, कटिहार और फिर पूर्णिया का स्थान आता है इसके मामले में। सर्वाधिक लिंगानुपात सबसे अच्छा किसका है? ये सड़सठवीं bpsc में पूछा था, एक हज़ार इक्कीस है। गोपालगंज का सबसे अच्छा लिंगानुपात है। गोपालगंज के बाद स्थान आता है सीवान का और फिर सारण का। न्यूनतम दशकीय वृद्धि भी इसी का है, उन्नीस परसेंट से मात्र इसकी बढ़ी है, उन्नीस परसेंट से आबादी मात्र बढ़ी है। आएगा आगे जाके और भी डेटा आपके पास। न्यूनतम घनत्व वाला देखो, चार सौ अट्ठासी लोग ही मात्र रहते हैं कहाँ पर? कैमूर में। सर्वाधिक घनत्व वाला भी जाके आगे आएगा। बिहार का घनत्व कितना है? ग्यारह सौ छः है बिहार का घनत्व। न्यूनतम घनत्व में कमुई कैमूर के बाद जमुई आता है, फिर बांका आ जाता है। ओके, अगला है कि सर्वाधिक साक्षरता वाला देखो, रोहतास जिला साक्षरता के मामले में टॉप पर है। सर्वाधिक साक्षरता तिहत्तर दशमलव चार परसेंट रोहतास का है। रोहतास के बाद पटना आता है, फिर भोजपुर आता है। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता बयासी दशमलव नौ परसेंट इसी का है। सर्वाधिक महिला साक्षरता तिरसठ परसेंट भी इसी का है।
अब आ जाते हैं औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट पर। औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट की खासियत यह है कि सबसे कम वर्षा यहाँ पर होती है, लेकिन इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से पूछे तो अरवल डिस्ट्रिक्ट मार के आना, अरवल डिस्ट्रिक्ट ही इकोनॉमिक सर्वे में दिया हुआ था लेटेस्ट वाले में। सबसे कम तापमान और सर्वाधिक तापमान गया में ही रहता है। गया जिला अभी भी सबसे ठंडा और सबसे गर्म रहता है। सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति तीस दशमलव चार परसेंट गया, पटना, फिर समस्तीपुर में एस सी जनसंख्या की बात हो रही है। अगला चलते हैं पटना जिला के बारे में बताया गया है। यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या है पटना जिला का, आपको पता ही है। उसके बाद से पटना, फिर पूर्वी चंपारण, फिर मुजफ्फरपुर आ जाता है। सर्वाधिक नगरीकरण भी इसका है, कौन सा जिला का है तो पटना जिला का है, तैंतालीस दशमलव एक परसेंट के आसपास में। और इन सब टॉपिक से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, छोटे छोटे होते हैं जिनको गलत करके कभी नहीं आना चाहिए क्योंकि आसान सवाल होते हैं वो। अब शेखपुरा डिस्ट्रिक्ट के बारे में आ गया है। इसी तरह से एक दिन मैं आपको सारे खनिज संपदा भी कंप्लीट करवा दूंगा मैप से, जिससे आपके दिमाग में छप जाए वो। शेखपुरा डिस्ट्रिक्ट ये छोटा सा यहाँ पर है बिहार में। इसकी क्या खासियत है, सबसे कम जनसंख्या है शेखपुरा, फिर शिवहर का स्थान आता है, उसके बाद अरवल का स्थान आ जाता है। उसके बाद चलते हैं मुंगेर पर। मुंगेर के लिए एक बहुत ही ख़राब चीज़ है, न्यूनतम लिंगानुपात है, महिलाओं की जनसंख्या बहुत ही कम है यहाँ पर पुरुषों के आधार पर, है ना। पुरुषों की और सबसे अच्छी कहाँ पर थी पुरुष महिला अनुपात, तो गोपालगंज में है, महिलाओं की संख्या ज़्यादा है। सबसे कम कहाँ पर है तो मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में। बिहार का ओवरऑल कितना है तो नौ सौ अठारह है बिहार का लिंगानुपात। अगला चलते पूर्णिया पर कि सबसे कम साक्षरता है पूर्णिया में। पूर्णिया, फिर सीतामढ़ी, फिर कटिहार का स्थान आता है। न्यूनतम पुरुष साक्षरता उनसठ पॉइंट चार परसेंट पूर्णिया में ही है। अगला चलते हैं कि सर्वाधिक वर्षा, औसत वर्षा एक सौ बारह सेंटीमीटर किशनगंज में होता है। न्यूनतम अनुसूचित जाति किसके मामले में, तो न्यूनतम अनुसूचित जाति है ये यहाँ पर परसेंटेज के हिसाब से, न्यूनतम एस सी पॉपुलेशन परसेंटेज में। ओके, अगला चलते हैं कि मधेपुरा, इसकी जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक रही दशकीय वृद्धि में इकतीस दशमलव जीरो एक परसेंट से इसकी जनसंख्या वृद्धि हुई थी, तो इसलिए मधेपुरा को जाना जाता है। न्यूनतम महिला साक्षरता के लिए किसको जाना जाता है, तो सहरसा को जाना जाता है न्यूनतम महिला साक्षरता के लिए। न्यूनतम पुरुष साक्षरता पूर्णिया में है और हाईएस्ट पुरुष और महिला साक्षरता कहाँ पर है, तो रोहतास जिले में पड़ता है आपका। ओके, अब आ जाते हैं शिवहर डिस्ट्रिक्ट पर कि सबसे छोटा जिला है क्षेत्रफल के हिसाब से, सर्वाधिक जनघनत्व है, अठारह सौ अस्सी लोग निवास करते हैं एक किलोमीटर लंबा और एक किलोमीटर चौड़ा क्षेत्र में। ओके, उसके बाद से क्या है कि न्यूनतम अनुसूचित जाति, देखो न्यूनतम एस सी और एस टी जनसंख्या दोनों शिवहर में ही निवास करती है। एस टी जनसंख्या जो है, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या, ये तो तीन सौ अठारह लोग ही शिवहर में निवास करते हैं दो हज़ार ग्यारह सेंसस के हिसाब से। ओके, वीडियो छोटा ही होगा, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। अब चलते हैं हम लोग कि बिहार का जो वन्यजीव अभयारण्य है उस पर चलते हैं। उससे पहले मैं आपको कुछ फैक्ट बताता हूँ, उसको आप लिख के रख लीजिए वन्यजीव अभयारण्य से संबंधित, वहाँ से आपके सवाल पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला है कि उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस होता है, जिसके बाद क्या होता है, पूरी दुनिया में वन और वन्यजीव और पर्यावरण, एनवायरनमेंट, इन सब चीज़ों को लेकर चर्चा शुरू हो जाती है। Stockholm U N conference, United Nation conference on human and environment, okay, इस चीज़ को ध्यान में रखना। उसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में भारत में एक्ट बनाया जाता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एक्ट, वन्य जीव अभ्यारण्य, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम करके है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। इस चीज़ का ध्यान रखना। उन्नीस सौ बहत्तर में ये एक्ट बन गया। अब सबसे सबसे ज़्यादा महत्व का वन्य जीव कौन सा है, तो टाइगर है। तो उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया जाता है। प्रोजेक्ट टाइगर ये पूछा जा चुका है, इसलिए बोल रहा हूँ मैं, यूपी में पूछा है तो आपसे ही पूछ सकता है, यूपीएससी भी पूछता है। प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च किया गया? नाइनटीन सेवेंटी थ्री ईस्वी में लॉन्च किया गया है, नाइनटीन सेवेंटी थ्री ईस्वी में। कहाँ से? तो जिम कॉर्बेट जो राष्ट्रीय उद्यान है, टाइगर रिजर्व है, कहाँ पर जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व है? उत्तराखंड में है, वहाँ से लॉन्च किया गया था इसको, जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व से लॉन्च किया गया था। उसी के तहत जब हम किसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को या किसी नेशनल पार्क को प्रोजेक्ट टाइगर के तहत घोषित कर देते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, फिर टाइगर रिजर्व कह दिया जाता है उसको। इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। प्रोजेक्ट एलिफेंट कब लॉन्च किया गया है? तो देखो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस, उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ है पृथ्वी सम्मेलन ब्राज़ील में, रियो डी जेनेरियो में, ब्राज़ील में। कौन सा सम्मेलन? तो पृथ्वी सम्मेलन, इसको क्या कहा जाता है? पृथ्वी सम्मेलन। तो उन्नीस सौ बिरानवे में जब पृथ्वी सम्मेलन हुआ, उसके ठीक अगले साल उन्नीस सौ तिरानवे उन्नीस सौ बिरानवे में ही उन्नीस सौ बिरानवे में ही जब पृथ्वी सम्मेलन हुआ है, उसी साल प्रोजेक्ट एलिफेंट लॉन्च किया गया है अपने देश में। Project elephant project elephant launch किया गया अपने देश में। यहाँ तक क्लियर हो गया। अगर भारत में टाइगर की पॉपुलेशन पूछी जाए, आधिकारिक आंकड़ा है दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, आधिकारिक आंकड़ा है ये। ओके, कितने टाइगर रिजर्व हैं अभी भारत में करंट में? तिरपन टाइगर रिजर्व हैं, तिरेपन टाइगर रिजर्व हैं, तिरेपन टाइगर रिजर्व, जिसमें सबसे लेटेस्ट कौन सा है? तो सबसे लेटेस्ट टाइगर रिजर्व है आपका गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व। इन सब जगहों से सवाल पूछ सकती है bpsc. इस बार निगेटिव मार्किंग शुरू हुआ है तो थोड़ा लेवल अप अगर करेगी तो पूछ सकती है। गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व ये मध्य प्रदेश राज्य में है, मध्य प्रदेश राज्य में है गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व। अब आते हैं कि टाइगर की पॉपुलेशन के मामले में देश में कौन कौन सा राज्य टॉप पर है। तो सबसे ज़्यादा टाइगर है एम पी मध्य प्रदेश में, उसके बाद कर्नाटक का नाम आता है, उसके बाद उत्तराखंड का नाम आता है। तो एम पी, कर्नाटक, उत्तराखंड ऐसे राज्य हैं जिनमें सर्वाधिक टाइगर पाए जाते हैं। बाघ की बात कर रहा हूँ मैं, ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब बिहार की बात करते हैं। बिहार में एक ही टाइगर रिजर्व है, वो है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। पहली बात तो इस चीज़ को ध्यान रखना, पश्चिमी चंपारण जिले में है। बिहार में आधिकारिक रूप से टाइगर की जनसंख्या है इकतीस, थर्टी वन है टाइगर की जनसंख्या। टाइगर जो है वो टाइगर रिजर्व के बाहर भी किसी वन क्षेत्र में हो सकते हैं। यहाँ तक बात क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग।
एक एक करके देखते देखते चलते हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पर क्या है, ये पश्चिमी चंपारण जिला है, पता ही आपको। हिमालय के शिवालिक श्रेणी यहाँ पर, सोमेश्वर श्रेणी या दून श्रेणी यहाँ पर देखने को मिलती है हमें। अब इसी में है वाल्मीकि नगर राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल पार्क भी एक ही है बिहार में और टाइगर रिजर्व भी एक ही है बिहार में। ये दोनों चीज़ हैं बिहार में एक ही में। कौन सा? वाल्मीकि नगर राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व भी है ये। इसकी स्थापना कब हुई है? तो ये उन्नीस सौ अठहत्तर में स्थापित किया गया था। कब किया गया था? नाइनटीन सेवेंटी एट ईस्वी में स्थापित हुआ था ये। और ये नेशनल पार्क भी है और टाइगर रिजर्व भी है। नेशनल पार्क में किसी भी एक्टिविटी का अलाउ नहीं होता, कुछ भी नहीं, नथिंग, कुछ भी अलाउ नहीं होता नेशनल पार्क में। अगले आप चलते हैं कि वैशाली डिस्ट्रिक्ट दिया हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर कौन सा है? बरेल बरेला सलीम अली जुब्बा साहनी अभ्यारण्य है ये। क्या है नाम इसका? बरेला सलीम अली जुब्बा साहनी अभ्यारण्य है। कहाँ पर है, किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये आपका वैशाली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। यहाँ से बीच से गंगा जी बह रही हैं, ये भी ध्यान में रखना है आपको। ये भी मान लो कभी bpsc को टफ पूछना होगा तो ऊपर नीचे करके पूछ सकता है वो। अगला चलते बक्सर में। बक्सर में कौन सा है? बक्सर पक्षी विहार है बक्सर में। ओके। कैमूर में कौन सा है? कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य है। और अगला चलते हैं, इसी वन्यजीव अभ्यारण्य को भारत सरकार सोच रही है कि आने वाले समय में नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व इसको घोषित किया जा सके। और ये दो जिलों में फैला हो सकता है, ये रोहतास और कैमूर दोनों में फैला हुआ हो सकता है। अब चलते हैं हम लोग यहाँ पर, ये गया डिस्ट्रिक्ट है, आपको पता ही है। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य है ये। क्या नाम है इसका? गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये गया डिस्ट्रिक्ट में है गौतम बुद्ध अभ्यारण्य। ओके, उन्नीस सौ छिहत्तर में इसको घोषित किया गया था वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में। नाइनटीन सेवेंटी सिक्स ईस्वी में इसको घोषित किया गया था। अगला पटना जू के बारे में दिया हुआ है, संजय गांधी जैविक उद्यान है, पता ही होगा इसके बारे में तो आप लोगों को, जो पटना जू है उसके बारे में। अगले पर चलते हैं कि राजगीर यानी कि नालंदा डिस्ट्रिक्ट, ये राजगीर अभ्यारण्य है यहाँ पर, और पंत अभ्यारण्य है। कौन कौन सा हो गया? राजगीर अभ्यारण्य और पंत अभ्यारण्य हो गया। क्या नाम है इसका? इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ बहुत बार पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, सीधा पूछ लेगा उठा के। उसके बाद नागी नकटी डैम जो है, एक डैम है, पक्षी अभ्यारण्य है वहाँ पर दो, एक नागी डैम पक्षी अभ्यारण्य और एक नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य। ये बिहार के किस जिले में पड़ेगा? ये बिहार का यहाँ पर जमुई जिला है, उसमें पड़ेगा आपका। ओके, अगला चलते हैं भीम बांध अभ्यारण्य के बारे में पूछा गया था। ये मुंगेर है, मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है भीम बांध अभ्यारण्य। ओके, भीम बांध अभ्यारण्य कहाँ पर पड़ता है? तो ये मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। इसके बारे में और मैं अगर कुछ बता दूं आपको तो ये नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में, उन्नीस सौ छिहत्तर में ये स्थापित हुआ है और ये ये छः सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र फैला हुआ है बस, और इसमें कुछ भी खासियत नहीं है इसकी। अगला चलते हैं कि ये भागलपुर है, विक्रमशिला पक्षी, विक्रमशिला गंगेई डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ पर मिलेगा आपको? विक्रमशिला पक्षी और गंगेई डॉल्फिन अभ्यारण्य ये भागलपुर में आपको मिलेगा। डॉल्फिन के लिए एकमात्र अभ्यारण्य है ये, इस चीज़ का जरूर ध्यान में रखना। ओके, अगला है कटिहार में, तो कटिहार में गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य जो है ये कटिहार में आपको मिलेगा। और गोगाबिल की खासियत क्या है, कम्युनिटी रिजर्व के रूप में इसको घोषित किया गया है। और ये गोखुर झील है, ये क्या है, एक गोखुर झील है ये। और इस और तो इसकी क्या खासियत है, दो हज़ार दो में इसको कोल्ड एरिया की अवधारणा समाप्त हो गई थी। दो हज़ार दो के बाद से यह क्षेत्र संरक्षित क्षेत्र की श्रेणी से बाहर हो गया था। दो हज़ार चार में इसको important bird area of India का दर्जा दिया गया है। दो हज़ार चार में इसको important bird area of India का दर्जा दिया गया है। एक चीज़ मैं दिखाता हूँ, देखना, उत्तर बिहार में बहुत ही कम है, दक्षिण बिहार में ही अधिकांशतः है। अब जैसे ये यहाँ पर दरभंगा डिस्ट्रिक्ट में एक और है कुशेश्वर, कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य करके घोषित किया गया। कुशेश्वर झील है यहाँ पर, वहाँ पर कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य करके है। ओके, तो ये था आपका, आ, इसमें सारे मैंने बता दिए हैं कौन कौन सा कहाँ पर है, और इसको इसी हिसाब से पढ़ के जाना। जैसे कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य है, ये बिहार का क्या है, पहला वेटलैंड इंटरनेशनल के रूप में घोषित किया गया है इसको। वेटलैंड है ये बिहार का। कहाँ पर ये पड़ता है, तो ये बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य। ओके, अब इससे जुड़े हुए MCQ कर लेते हैं, और MCQ करने के बाद आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। इससे जुड़े हुए एक से दो सवाल की गारंटी होती ही है, पूछेगा ही पूछेगा, ज़रूर पूछेगा। और जो मैंने टाइगर रिजर्व के बारे में बताया है सारा कुछ, उसको भी ज़रूर ध्यान में रखना है आपको। ओके, चलते हैं अब MCQ पर, देखते हैं MCQ में कौन कौन से सवाल हैं। निम्न से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के मुंगेर में स्थित है? पैंसठवीं bpsc में पूछा है, सिक्सटी सेवेंथ में भी पूछा है, सिक्सटी एट में भी पूछा जा सकता है आपसे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये भीम बांध पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो ये मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में है। भारत में किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र घने पतझड़ वाले जंगल से घिरा है? भारत के किस राज्य का? तो चार के आंसर क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद अरुणाचल प्रदेश आता है सबसे ज़्यादा वन वाले प्रदेशों में। बिहार में कितना वर्ग मीटर में वन क्षेत्र है? तो वर्ग मीटर में वन नहीं होता है, पाँच के आंसर नहीं होना चाहिए हिसाब से, ये गलत दिया है, ऑप्शन गलत दिया है। बिहार में राज्य के भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत वनावरण है, ये लेटेस्ट डेटा के हिसाब से आप बता सकते हैं। बिहार में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान है? तो बिहार में एक ही नेशनल पार्क है, इसका आंसर सेवन का ए हो जाएगा। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? तो ये पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है, जरूर ध्यान में रखना। बरेल झील पक्षी आश्रयणी किस जिले में स्थित है? तो बरेल झील कहाँ पर है, अभी दिखाया मैंने, ये वैशाली डिस्ट्रिक्ट में। बिहार पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? दस का आंसर क्या हो जाएगा, ये नौ अगस्त को मनाया जाता है। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार बिहार के पास कुल क्षेत्रफल के कम से कम कितने प्रतिशत हिस्से पर वन होना चाहिए? तो ये तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट पर कम से कम तो वन चाहिए ही हर राज्य में, अपने देश के लिए भी यही है। ओके, और ये नाइनटीन एटी सिक्स का जो उन्नीस सौ छियासी का एक्ट है, इसके तहत ये प्रावधान बनाया गया था।
Bihar मुख्यमंत्री शहरी वानिकी योजना प्रारंभ कब किया गया? तो बारह का आंसर क्या हो जाएगा? दो हज़ार तेरह चौदह में शुरू किया गया था शहरी वानिकी योजना। हरियाली मिशन का उद्देश्य राज्य में कितने परसेंट तक वृक्षारोपण क्षेत्र को बढ़ाना है? तो तेरह का आंसर हो जाएगा बी, पंद्रह परसेंट तक वृक्षारोपण क्षेत्र को बढ़ाना है। ग्रीन इंडिया मिशन के अंतर्गत बिहार के चयनित क्षेत्रों में शामिल है कौन सा? ग्रीन इंडिया मिशन के तहत बिहार का कौन सा क्षेत्र शामिल है? चौदह का आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। अघौरा कैमूर में, धरहरा मुंगेर में और इमामगंज गया का है जो है ये ग्रीन इंडिया मिशन के तहत शामिल क्षेत्र है। बिहार सरकार ने सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत कितने वन वानिकी विकास अभिकरणों का गठन किया है? बिहार में अभी दस ऐसे वानिकी और अभिकरण काम करते हैं कम से कम। कामर झील पक्षी अभयारण्य किस पक्षी के लिए प्रसिद्ध है? Very very important. तो सोलह का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा सी, साइबेरियन क्रेन के लिए प्रसिद्ध है। गौतम बुद्ध पक्षी अभयारण्य किस जिले में स्थित है? तो सत्रह का आंसर हो जाएगा ए, ये गया जिले में स्थित है गौतम बुद्ध पक्षी अभयारण्य। पटना में स्थित संजय गांधी जैविक उद्यान की स्थापना कब हुई थी? अठारह का आंसर हो जाएगा बी, नाइनटीन सिक्सटी नाइन ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। पटना जू की बात हो रही है। बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? एकमात्र नेशनल पार्क पूछ रहा है तो वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है। उन्नीस का आंसर ए हो जाएगा। छोटा सा वीडियो था, रिवाइज रिवीजन के लिए बेस्ट है, मैप से ही रिवीजन करना चाहिए। अगले वीडियो में आपको मैप वाले में खनिज संसाधन करवा दूंगा, जिससे हर साल दो तीन सवाल पूछे जाते हैं और खनिज संसाधन जल्दी याद भी नहीं होता है। Okay, thank you so much. कैसा लगा ये जरूर बताना, फीडबैक जरूर देना। Okay, thank you.